जेहिन दोस्तो मनकी फेक्ट्स यूटूब चैनल में आप सभी का स्वागत है आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं पॉलेटेकनिक स्टुडेंट के लिए अगर आप पॉलेटेकनिक स्टुडेंट नहीं हैं मालीजे आप सिर्फ 10th किये हैं इस वार या आप 11th किये हैं या 12th कर चुके हैं या 12th करने वाले हैं या graduation में एड्मिशन ले चुके हैं अब 2022 में कहीं भी admission ले चुके हैं तो आप सभी के लिए स्कबरी की बात यह है कि आप सभी को पैसा मिलने वाला है बिहार सरकार द्वारा ठीक है कैसे पैसा मिलेगा कहाँ apply करना है कौन कौन से documents लगेगा प्रोपर वे में आप सभी को इस वीडियो में समझाने का परियास करूँगा आप सभी लोग इस वीडियो में बने रहेगा सबसे पहले आप सभी को dedicated है polytechnic student के लिए लेकिन यहाँ पर आप सभी को BA, BSC, BCOG या 11th में है या 10th में है या 12th में है आप सभी को इस वीडियो को देखने से आप सभी को जो है न profit मिलने वाला है आप सभी को किसी को 8,000, किसी को 10,000, किसी को 25,000 जैसे college में आप है उस करना है कैसे करना है उसके लिए आप सभी step by step समझ ले और देख ले सबसे पहले आप अपने mobile में Google browser खोलीजेगा और वहाँ पर आप सभी को कुछ नहीं करना है सबसे पहले all jobs for you लिखना है ठीक है न all jobs for you यहाँ पर आप सभी को दिख रहा होगा यहाँ पर all jobs for you लिखना है और आप सभी को सर्च कर देना है ठीक है आप सभी को सर्च कर देना है all jobs for you लिख कर इसकी अब नाया एक टैप खुलेगा इसमें आप सभी को कुछ नहीं करना है डारेक्ट नीची आना है ठीक है डारेक्ट आप सभी को नीची आना है स्क्रॉल करते हुए डाक आप सभी को यहाँ पर दिख रहा होगा यहाँ पर आप सभी को दिख रहा होगा थोड़ा सा और नीचे यहाँ पर सरकारी योजना ठीक है ना सरकारी योजना आप सभी को दिख रहा होगा बिहार पोस्ट मेट्रिक स्कोलर्शिप 2022 आप सभी को थोड़ा सा यहाँ पर कि यह भी चीज दिखा देता कि आप सभी को और अच्छे से प्रूब्ड हो सके यहां पर आगर आप 10th किये हुए हैं 12th किये हुए हैं या गिर्जुएशन में हैं या अभी admission ले चुके हैं part 1 में किसी भी चीज में आप admission ले चुके हैं या बीटेक में तब भी आप सभी को य आप इस वीडियो को सुरू से लेकर अंत तक जहुर देखेगा तो यहां पर दिख रहा होगा आपसे भी को सरकारी योजना ठीक है ना सरकारी योजना यहां पर दिख रहा होगा यहां पर number one पर आपको दिख रहा होगा बिहार postmetrics scholarship 2022 और 2030 इसका मतलब यह होता है कि बिहार म में या किसी भी कोर्स के लिए वो प्रिप्रेर करना चाहते हैं वो पढ़ाई करना चाहते हैं तो उनको जो है न पोस्ट मैट्रिक scholarship मिलने वाला है तो उसको उनको क्या करना है उनको टैप कर देना है टैप करने के बाद एक नया scroll खुल कर आएगा उनको यहां पर आप सभी इतना सारे कोर्सों के स्टुडेंट वालों को फ्यादा मिलने वाला है ठीक है अब आप सभी को बता देते हैं कि आप सभी को कौन से डोकॉमेंट्स लगने वाला है पहले तो आप सभी को बता देते हैं उसके बाद वेबसाइट की नेम भी आप सभी को बता देंगे देखे eligible candidates यहाँ पर आपसे भी को बता देते हैं कितना लगेगा eligible candidates the amount of scholarship provide by the state of central government those students which come to schedule class schedule trips backward classes and most backward classes of the state which present of the guardian's annual income देखे यहाँ पर कहा जा रहा है कि वैसे student जिनके parents का और high lakh से कम का income है सलाना उनको जो है यह इस scheme का फायदा होने वाला है post graduation मतलब post metric का profit होने वाला है जिनका अढ़ाई लाग से salary और आप सभी जानते हैं कि लगवग लगव बिहार में जितने भी certificate बनते हैं income certificate उनमें जो है अढ़ाई लाग से कम ही का बनाया जाता है तो आप सभी को लगवग लवग student का बिहार में profit होने वाला है तो आप सभी को जो documents लगने वाला है वो documents कौन कौन सा है सबसे पहले आपके पास अधार काड होगा ही अगर नहीं है तो बनवाले लगवग लगव चान से 99% चान से की आपके पास अधार काड होगा उसके बाद आप सभी का एक एकाउंट होगा मतलब कोई भी किसी भी बैंक का खाता जरूड होगा वो उसका जीरपода, उसके बाद आपके पास फोटो उसके बाद income certificate मतलब आय पर्मान पत्र, उसके बाद residence certificate आवाशिय पर्मान पत्र, उसके बाद cost certificate मतलब जाती ये परम्ानपत्र उसका दिखे वहां गौलेज वाली ही भुझılar सब्सक्राइब देते हैं मतलब यह आपूलेज giftा में admission ले चुके है माली जाब polytechnic में admission ले चुके है तो आपका कितना cost पड़ा है उसका fee structure का आपको institute का देना होगा ठीक है उसके बाद exam passing marksit मतलब आप जिस exam को pass किया है उसका भी marksit आप सभी को देना होगा मतलब rank wise का ये देना होगा मतलब आपका total कितना documents लगेंगे वो आपको हम बता दे 12 documents टोटल लगेंगे जिसमें है अधार card, passbook, photo certificate, cast certificate और I पर्मान पत्र उसके बाद metric का और inter का bonafide और fee और exam passing मतलब यह सभी चीज आप सभी के पास असानी से available होगे यह सभी चीज आपके पास असानी से available होगे, आप सभी को कुछ नहीं करना है आप सभी को Kaiver cafe के यहां जाना है, देखें social website की नाम आप सभी को बता देंगे इकल्याण website का नाम है लेकिन आपको कुछ नहीं करना है, cafe दुकान में जाना है, driver दुकान में जाना है और उनको बताना है कि हमें post metric का form भढ़ाना है ठीक है आपको 100 उप्या लगेंगे 60 उप्या आप सब भीका लगेगा post metric का form भढ़ना है आप उनको बताईएगा वो आप सब भीको असानी से भर देंगे तो वहाँ पर आप सब भढ़ाने के बाद आपका document सब सही है और आपको अच्छा से form fill up हो जाएगा तो आप सभी कहा है वो आपका Mars तक आने का पैसा है वो पिछली वीडियो में भी जैसे हम आपको बताया थे वो आना start हो जाएगा आपके bank account में ठीक है तो यह जो है इस post metric का lab आप सभी student जरूर उठाएं क्योंकि बहुत ही ज़ादा फायदा बिहार सरकार दौरा यह scheme दी गई है 2020 से start हुआ है तो यहाँ पर काफी सारे लागों student lab उठा रहे हैं तो आप भी जरूर उठाएं polytechnic student के लिए special बोल रहे हैं अगर आप 11th में है अगर आप B.A. B.A. C.V. कर रहे हैं तो कोई दिक्कत नहीं है आपको लगभग लगच चांसे की ज़्यादा से ज़्यादा 10,000 से उपर आपको पैसा मिलेगा वैसे polytechnic वालों के तो 25,000 मिलेगा लेकिन 11th में है बी ए गर्जुएशन में है तो आपको 10,000 के असपा something मिल जाएगा ठीक है तो उमीद करता हूँ कि आपको post-metric scholarship scheme आप सभी को अच्छी से समझ में आये होंगे I hope कि हमारे द्वारा बताये बाते आप सभी को अच्छी से समझ में आये होंगे तो फिर मिलते एक नई वीडियो में जब तक के लिए जय हिंद